वन का फोर्स, टू का फोर्स, सबका डायरेक्शन बनाया गया, देखा गया सबका डायरेक्शन एक ही है, तो नेट फोर्स निकालने के लिए सबको जोड़ना है। ठीक है, आगे धीरे धीरे आपके पास कैलकुलेशन दिख रहा है, वो कैलकुलेशन आपको खुद से भी करना पड़ सकता है। यहाँ पे आपके पास टर्म्स आया। ठीक है, बहुत बेहतरीन, आगे बढ़ो। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व लिखा है two identical balls each having a charge of 2 into 10 to the power minus 7 coulomb and mass of 100 gram are suspended from a common point by two insulating strings each 50 centimeter long. ठीक है भाई, the balls are held at a separation of 5 centimeter apart and then released. Find A, the electric force on one of the charged ball, B, the component of the resultant force on it along and perpendicular to the string, C, the tension in the string, D, the acceleration of one of the balls. Answer are to be obtained only for the instant just after the release. ध्यान से देखिए, पहले तो फिगर बनने में थोड़ा समय लगेगा, ये फिगर अच्छा है, आपको ध्यान से समझना होगा। पहले फिगर बनाने का पूरा प्रबंध हमको कर लेने दीजिए। ये सीलिंग हो गया, ये एक वर्टिकल लाइन हो गया। अब इस कॉमन पॉइंट से, इस कॉमन पॉइंट से यहां तक ले लिए, फिर इसी कॉमन पॉइंट से यहां तक ले लिए। चलो ठीक है, अब देखिए ध्यान से समझते चलिए। मान लीजिए ये हमारे पास एक सीलिंग है, इस सीलिंग से थ्रेड बांध के दो बॉब जो इक्वल चार्ज था उसको इस तरह से हैंग कर दिया गया। अब दोनों के ऊपर चार्ज का साइन सेम होने की वजह से दे रिपेल ईच अदर, ये दोनों एक दूसरे को रिपेल कर रहा है। बोला गया कि भाई देखिए उनके बीच का जो डिस्टेंस है, उनके बीच का जो डिस्टेंस है वो क्वेश्चन में मेंशन है कि पांच सेंटीमीटर ही डिस्टेंस रखना है। देखिए इस तरह के Numerical में थोड़ा सा आपको दिमाग को ओपन माइंडेड करके थोड़ा सोचना पड़ता है। पांच सेंटीमीटर का जो डिस्टेंस क्वेश्चन बोल रहा है, जरूरी थोड़ी ना है कि वहीं पे ये रुका हुआ रहे।
तो हम आपको धीरे धीरे लेके चल रहे हैं। एक बात तय रखिएगा कि इस स्ट्रिंग के लेंथ को एल मानते हैं। Suppose this angle is theta, और क्वेश्चन के हिसाब से अगर तुम जाओगे तो तुम डाटा देख पा रहे हो कि लेंथ बहुत बड़ा है 50 सेंटीमीटर, और जो हमारे चार्जेस के बीच का सेपरेशन है, सपोज इसको स्मॉल आर आप लिख लो, तो ये स्मॉल आर 5 सेंटीमीटर है, ये काफी कम है, तो R is less than L. ऐसे केस में थीटा आपका काफी छोटा होता है, थीटा कम आता है। और जब थीटा कम आता है ना, तो हम लोग को थोड़ा एनालिसिस को इजी करने के लिए साइन थीटा को थीटा या tan थीटा को भी थीटा लिख देते हैं। अगर थीटा काफी छोटा होता है तो साइन थीटा या tan थीटा लगभग बराबर, और ये दोनों अगर तुम चाहो तो थीटा से हटा दो पैरेलैक्स से। तो ये सब एनालिसिस का तरीका है कि हाँ Numerical हम लोग कैसे बनाते हैं। अब तुम जरा देखो क्वेश्चन को एक एक पॉइंट पे लेके चलो। दोनों चार्ज पार्टिकल को आप क्यू चार्ज ले लिए और मास एम। क्वेश्चन में अगर तुम ध्यान से देखो तो चार्ज ऊपर में मेंशन है two into ten to the power minus seven coulomb, मतलब क्यू मालूम है, और बॉब्स का मास भी मालूम है 100 ग्राम। अब यहाँ क्वेश्चन जैसे बोलेगा वैसे हम लोग काम करते चलेंगे। क्वेश्चन का पहला किस कहानी है, the electric force on one of the charge ball. किसी एक चार्ज बॉल पे इलेक्ट्रिक फोर्स निकालिए। हम आपको सबसे पहले उस इलेक्ट्रिक फोर्स का डायरेक्शन दिखाते हैं, आप गौर से देखिए। मान लीजिए हम लोग लेफ्ट वाले बॉल को लेते हैं, तो क्या इस लेफ्ट बॉल पे लेफ्ट की तरफ लग रहा है एक इलेक्ट्रिक फोर्स है ना, राइट वाला बॉल उसको रिपेल कर रहा है, तो दिस इज इलेक्ट्रिक फोर्स। अब अगर कोई बोलता है कि सर हम उस इलेक्ट्रिक फोर्स का वैल्यू निकालना चाहते हैं, तो पहला option, that electric force will be equals to K Q one Q two और उनके बीच के डिस्टेंस का स्क्वायर। अगर आप निकालना चाहें तो nine into ten to the power nine, two into ten to the power minus seven, दूसरा भी है two into ten to the power minus seven, दोनों चार्ज हो गया, और उनके बीच का डिस्टेंस पांच सेंटीमीटर था, तो five into ten to the power minus two metre का स्क्वायर। तो ये हो गया नौ और चार छत्तीस, नीचे पांच और पांच पच्चीस, बाकी टेंथ पावर है, ten to the power nine है, minus seven minus seven minus fourteen है, नीचे में माइनस टू का स्क्वायर माइनस फोर है, ऊपर जाके प्लस फोर। तो ये हमारे पास फोर्स का वैल्यू हो गया thirty six by twenty five, thirty six by twenty five, चलो लिख ही देते हैं, thirty six by twenty five and tenth पे पावर नौ चार तेरह में से एक गया माइनस वन, नौ चार तेरह में से चौदह, ये इतना आ गया, इतना आ गया रफली आपके पास ये इलेक्ट्रिक फोर्स है, ठीक है।
अब क्वेश्चन का बी हिस्सा देखो, लिखा है the component of the resultant forces on it along and perpendicular to the string. Component of resultant forces on it along and perpendicular to the string. जरा देखिए, समझिए, डायग्राम समझिए। Along and perpendicular to the string. सबसे पहले हम अलोंग स्ट्रिंग एक लाइन खींचना चाहते हैं, अलोंग स्ट्रिंग एक लाइन खींचना चाहते हैं। देखिए क्या ये लाइन मेरा अलोंग स्ट्रिंग है? बिल्कुल है। और परपेंडिकुलर टू स्ट्रिंग भी हम एक लाइन खींचना चाहते हैं, परपेंडिकुलर टू स्ट्रिंग। देखिए क्या ये लाइन परपेंडिकुलर टू स्ट्रिंग है? बिल्कुल। अब आपको सारे फोर्सेस को अलोंग स्ट्रिंग और परपेंडिकुलर स्ट्रिंग में कंपोनेंट्स में तोड़ना पड़ेगा। हम इसका अपना बॉडी का वेट बनाना चाहते हैं। क्या ये बॉडी का वेट नीचे की तरफ है? एमजी। ये बॉडी का वेट है एमजी। अब गौर कीजिए, अगर यहां का एंगल थीटा है, यहां का एंगल थीटा है, तो ये एंगल भी थीटा आएगा। ये 90 माइनस थीटा, फिर से ये एंगल थीटा आएगा। स्ट्रिंग के अलोंग में, स्ट्रिंग के अलोंग में, स्ट्रिंग के अलोंग में थ्रेड का टेंशन एग्जिस्ट कर रहा है। स्ट्रिंग के अलोंग में थ्रेड का टेंशन एग्जिस्ट कर रहा है। ये थ्रेड का टेंशन है। स्ट्रिंग के अलोंग में थ्रेड का टेंशन एग्जिस्ट कर रहा है टी। अब अगर मेरा ये एफ ई है तो एफ ई का ऊपर वाला कंपोनेंट, एफ ई का ये वाला कंपोनेंट इलेक्ट्रिक फोर्स का कॉस थीटा है, और एफ ई का इस डायरेक्शन में कंपोनेंट एफ ई का साइन थीटा है। एमजी का इस डायरेक्शन में कंपोनेंट एमजी का साइन थीटा है, और एमजी का इस डायरेक्शन में कंपोनेंट एमजी का कॉस थीटा है। सही है, सही है रफली। अभी हम तुमसे यहाँ पे इसका डाटा हम निकालना चाहेंगे, क्यों? क्योंकि हमको लग रहा है इसका जरूरत है। देखो 25 से 36 में अगर काटेंगे ना तो एक बार में 25 आ जाएगा, फिर 110 बटेगा, तो लगभग 4 4 and 10 to the power minus one. इसका मतलब ये फोर्स नियरली 0.144 न्यूटन के आसपास है। रहने दीजिए, हमको लग रहा है इसका डाटा का जरूरत पड़ेगा। 0.144 न्यूटन। अब आप इस फिगर को ध्यान से देखिए, अगर आप परपेंडिकुलर टू स्ट्रिंग बात करते हैं, अगर आप परपेंडिकुलर टू स्ट्रिंग बात करते हैं, ठीक है, अगर आप स्ट्रिंग के परपेंडिकुलर बात करते हैं तो आपको दो फोर्सेस दिखाई देगा, एक इलेक्ट्रिक फोर्स का कॉस थीटा और दूसरा एमजी का साइन थीटा। ठीक है, आप याद रखना कि आपके पास ऑलरेडी यहाँ पे थीटा उटा सब मालूम है, आपको टेन थीटा भी मालूम है, जो निकालना है सब निकाल लीजिएगा, यहां से आपके पास मिल जाता है। वैसे अगर हम रफली आपके सामने लिखे यहाँ पर तो tan theta will be equals to perpendicular परपेंडिकुलर बोलो तो ये लाइन, ये वाला ये वाला परपेंडिकुलर है, कितना है वो ढाई सेंटीमीटर, और फिर उसके बाद लगभग लीजिए ना हाइपोटेनस, तो वो फाइव बाई टू है, और आपका बेस है root under L square minus five by two का स्क्वायर। देखिए अगर आप परफेक्ट कैलकुलेशन करना चाहते हैं तो इधर से जाएं, ठीक है, tan थीटा आ जाएगा, यहां से आपका tan थीटा आ गया तो आगे आपका साइन थीटा भी आ जाएगा और उसके बाद आपका कॉस थीटा भी आ जाएगा। तो थीटा निकालना का काम आप यहां से करें। नीचे आइए, कंसेप्ट पे बेस्ट काम करते, कैलकुलेशन नहीं करते, कंसेप्ट बेस्ट काम करते। परपेंडिकुलर टू स्ट्रिंग दो फोर्स है, एक है हम लोगों का एफ ई का कॉस थीटा और एक है एम जी का साइन थीटा। फिगर में देख लो, एफ ई का कॉस थीटा है और एम जी का साइन थीटा है, एफ ई का कॉस थीटा है और एम जी का साइन थीटा है। आपको पता है यहाँ पर तीन सिचुएशन हो सकता है, यहाँ पे तीन सिचुएशन हो सकता है। फर्स्ट सिचुएशन में हम ये मानते हैं कि ये दोनों बराबर है, हम ये मानते हैं। अब होगा कि नहीं होगा ये आप बना के देख लीजिए, आप डाटा पुट कर लीजिए। इलेक्ट्रिक फोर्स निकाल चुके हैं, कॉस थीटा साइन थीटा बता चुके हैं, एमजी आपको बता चुके हैं, तो आप डाटा पुट करके ये देख लीजिए कि हाँ भाई बराबर है या नहीं। अगर बराबर आता है, अगर बराबर आता है तो F net perpendicular to string ये आंसर जीरो आएगा, ये आंसर जीरो आएगा। लेकिन ये भी तो हो सकता है ना, देखो सेकंड केस क्या हो सकता है, सेकंड केस ऐसा हो सकता है कि आपके इस एफ ई कॉस थीटा का वैल्यू जो एम जी साइन थीटा है उससे बड़ा आ जाए। अगर ऐसा आता है तो आपका जो F net perpendicular to string है उसके लिए आप एफ ई कॉस थीटा में से एम जी साइन थीटा को माइनस कर दीजिएगा, ये फोर्स आ जाएगा। और तीसरा ये भी आ सकता है, तीसरा ये भी हो सकता है कि जो हम लोग का एफ ई कॉस थीटा है उससे एम जी साइन थीटा बढ़ा जाए। अगर एफ ई कॉस थीटा से एम जी साइन थीटा बढ़ा आ गया तो याद रखना कि इस बार का जो F net perpendicular to string है उसके लिए तुम एम जी साइन थीटा में से एफ ई कॉस थीटा को माइनस कर दो। क्लियर है? तो ये तीन में से कोई भी पॉसिबिलिटी आ सकता है और वो इस बात पे डिपेंड करेगा कि आप कैलकुलेशन ऊपर वाला किए कि नहीं किए। अगर आप ऊपर देखिए, अगर हम कैलकुलेशन कर देंगे तो हम तो एक ही रास्ते से चलेंगे ना, हम तो हर तरह के Numerical के लिए आपके सामने बैठे। अगर एफ ई कॉस थीटा और एम जी साइन थीटा बराबर आ जाए तो समझ जाना कि स्ट्रिंग के परपेंडिकुलर कोई फोर्स काम नहीं कर रहा।
अगर mg sin थीटा बड़ा आ जाए तो नीचे की तरफ नेट फोर्स काम कर रहा है, अगर Fe cos थीटा बड़ा आ जाए तो ऊपर की तरफ नेट फोर्स काम कर रहा है, और नेट फोर्स ऐसे निकालते हैं। ठीक है, अब जरा स्ट्रिंग के पैरेलल सोचो। अच्छा, अगर आप इन बॉब्स को छोड़ दीजिएगा, हम जो लिखेंगे उसको समझिएगा, इन बॉब्स को छोड़ दीजिएगा ना तो बॉब एक दूसरे के रिस्पेक्ट में या तो नजदीक आएगा या दूर जाएगा, और वो घूमेगा इसी तरह से सर्कल में। नजदीक आएगा तो भी इसी सर्कुलर पाथ पे घूमेगा, और अगर दूर जाएगा तो भी इसी सर्कल पे घूमेगा। इसका मतलब स्ट्रिंग के अलोंग में ना वो नजदीक आ रहा है ना वो दूर जा रहा है। तो स्ट्रिंग के अलोंग में अगर हम स्ट्रिंग के पैरेलल बात करें, जस्ट अ मिनट, तो स्ट्रिंग के पैरेलल अगर तुम ध्यान से देखोगे ना तो स्ट्रिंग के पैरेलल में हो ये रहा है कि आपका बॉब ना स्ट्रिंग के लिए सेंटर की तरफ जा रहा है, स्ट्रिंग के अलोंग में जा रहा है, ना स्ट्रिंग से दूर जा रहा है। इसका मतलब ये है कि जो स्ट्रिंग का टेंशन है और जो बाहर की तरफ लगने वाला mg का कॉस थीटा और Fe का साइन थीटा, ये दोनों बैलेंस है। तो बैलेंस होने की वजह से आप ये कह सकते हो कि जो टेंशन का वैल्यू है, जो टेंशन का वैल्यू है, हम सी ऑप्शन बना रहे हैं पहले। अगर आपसे थ्रेड का टेंशन पूछा जाए तो वो हमारा Fe का साइन थीटा और mg के कॉस थीटा के बराबर है। तो जब मेरा टेंशन Fe साइन थीटा और mg कॉस थीटा इन दोनों के सम से मिल जाएगा तो ऑब्वियसली मेरे नेट फोर्स का वैल्यू, एफ नेट का वैल्यू, एफ नेट का value along the string, F net का value along the string that comes to be zero. F net का वैल्यू स्ट्रिंग के अलोंग में कितना आएगा? जीरो आएगा, क्योंकि टेंशन जो है वो F E sine theta plus M G cos theta के साथ बैलेंस है। ठीक है, F net along the string zero आएगा और F net perpendicular to string first, second या थर्ड में से कुछ आएगा। ये डिपेंड इस बात पे करता है कि कौन सा कंडीशन अप्लीकेबल होगा। F E cos theta M G sine theta से बराबर है, ये अप्लीकेबल होगा या कौन सा अप्लीकेबल होगा, इसके बेसिस पे हम लोगों को काम करना है। ठीक है, अब थोड़ा सा और आगे बढ़ो। क्वेश्चन में टेंशन निकालना था, वो भी निकल गया F E sine theta M. अब क्वेश्चन कहता है दी एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन निकालना, acceleration of one of the ball, acceleration of one of the ball. देखो एक्सेलरेशन का तो सिंपल कंसेप्ट होता है, अगर आपको एक्सेलरेशन चाहिए तो एक्सेलरेशन का सिंपल कॉन्सेप्ट है कि बॉब पे लगने वाला जो नेट फोर्स है उसमें बॉब के मास से डिवाइड कर दो। एफ नेट पैरेलल या अलोंग द स्ट्रिंग तो आया नहीं, तो जो भी हमारा F net perpendicular to string आएगा उसको लेना है और उसमें आपको मास से डिवाइड कर देना है, ठीक है, मास से आपको डिवाइड करना है। F net perpendicular to string लेना है और उसमें आपको मास से डिवाइड कर देना है, ठीक है, मास से डिवाइड कर देना। अब यहां से जो आंसर आएगा आएगा। तो ये पूरा का पूरा पैटर्न था जो इस Numerical के अंदर है। हाँ, ये एफ नेट इन तीनों, देखिए आपको कैलकुलेशन करना होगा। एफ ई निकल चुका है, साइन थीटा कॉस थीटा ऊपर दिया हुआ है, आपको साइन थीटा कॉस थीटा को यूज करके एफ ई का कॉस थीटा निकालना है, फिर आपको एम जी का साइन थीटा निकालना है, फिर इन दोनों के डाटा को देख के आपको case one, case two, case three में से क्या लगेगा वो आपको यूज करना है। तो ऐसे बहुत सारा पॉसिबिलिटीज दिमाग में रख के फिजिक्स को सोचना होता है, ठीक है। बेहतरीन Numerical, अच्छे से समझो और एक एक लाइन देख के फिर है ना अपना बार बार रिपीट करके इसको अच्छा करो। क्लियर है? यहाँ से एफ नेट निकलेगा, यहाँ से मास से डिवाइड करोगे एक्सेलरेशन आएगा। चलो इतना सेव कर लेते हैं, फिर आगे चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, क्वेश्चन में ऐसा लिखा है कि two small spheres each having a mass of 20 gram are suspended from a common point by two insulating strings of length 40 centimeter each. The spheres are identically charged and the separation between the balls at equilibrium is found to be 4 centimeter. Find the charge on each sphere. तो ये क्वेश्चन ऑलरेडी ये बोल चुका है कि जब इन स्फेयर्स के बीच का डिस्टेंस 4 सेंटीमीटर होता है तो स्फेयर्स एक दूसरे के रिस्पेक्ट में इक्विलिब्रियम में आता है। देखो अगर इस कॉमन पॉइंट से आप दो स्फेयर्स को ऐसे हैंग करेंगे ना तो दोनों पे सेम चार्ज, मेरे एल्बो को देखना, दोनों पे सेम चार्ज होने से वो एक दूसरे को रिपेल करेगा और रिपल्सन होने के बाद एक ऐसा पॉइंट आएगा जहां जाके वो रुक जाएगा। उसी समय इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश होता है। तो पहले आप थोड़ा फिगर को देखें क्योंकि फिगर बनाने में इसमें समय लगेगा। जैसा पिछला फिगर था वैसा ही ये भी फिगर है। <clears throat> ध्यान से देखो, ये आपके पास सीलिंग हो गया, ये मान लीजिए एक वर्टिकल लाइन हो गया, अभी इसी कॉमन पॉइंट से एक स्फीयर इधर हैंग है और उसी कॉमन पॉइंट से एक स्फीयर इधर हैंग है, सही है। अब मान के चलो कि ये एक स्फीयर है, ये एक दूसरा स्फीयर है, दोनों का चार्ज सेम है। सपोज दोनों का चार्ज सेम है, क्यू क्यू, दोनों का मास सेम है, एम एम। तो हो क्या रहा ना कि when equilibrium establish there is angle theta. आपको इस स्ट्रिंग का लेंथ दिया है और जब इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश हो गया, जब इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश हो गया तो दोनों स्फीयर्स के बीच का डिस्टेंस दिया। ये डिस्टेंस काफी छोटा है, चार ही सेंटीमीटर है। क्वेश्चन में लिखा हुआ है चार सेंटीमीटर ये सेपरेशन है, इसका मतलब, और ये लेंथ चालीस सेंटीमीटर और ये लेंथ चालीस सेंटीमीटर, मतलब अगर तुम ध्यान से देखोगे ना तो फिर से तुमको दिखेगा कि थीटा काफी स्मॉल है, ठीक है, थीटा काफी स्मॉल है। तो आप साइन थीटा को भी थीटा लिख सकते हैं, अगर कहीं tan थीटा आएगा तो उसको भी आप थीटा के बराबर लिख सकते हैं। ये थीटा काफी कम होने से आप लिख सकते हैं। अब इक्विलिब्रियम अगर स्टैब्लिश है, अगर इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश है तो तुम्हारा दिमाग इसको ऐसे रीड कर सकता है कि देखिए सर, अगर इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश है यहाँ पे, मतलब एक स्फीयर पे लगने वाला जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ रिपल्सन है, देखो ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ रिपल्सन है इस स्फीयर पे, नीचे की तरफ लगने वाला स्फीयर पे mg है, नीचे की तरफ लगने वाला स्फीयर पे ये mg है, और थ्रेड के अलोंग में, थ्रेड के अलोंग में, थ्रेड के अलोंग में टेंशन है। ये तीन फोर्सेस एक साथ प्लॉट है, थ्रेड के अलोंग में टेंशन, इधर इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सन और नीचे mg। अगर आप इक्विलिब्रियम का चर्चा कर रहे हैं, इसका मतलब है कि mg का वर्टिकल के साथ एक एंगल बना थीटा, तो mg का कंपोनेंट्स, mg नहीं गलत बोल रहे हैं हम, टेंशन बोलना चाहिए। टेंशन का जो कंपोनेंट है, टेंशन का जो कंपोनेंट है, टेंशन का जो अपवर्ड कंपोनेंट है यहां पर ऊपर की तरफ, ये टेंशन का component that is T cos theta, और टेंशन का एक कंपोनेंट राइट की तरफ है, this is T sine theta. ये दोनों किसी ना किसी फोर्सेस को बैलेंस कर रहा है। आप अगर हमारे इस बॉब के इक्विलिब्रियम पे बेस्ड कोई भी डाटा कैलकुलेट करना चाहते हैं फॉर equilibrium of bob. देखो इस पर बहुत सारा क्वेश्चंस है, ठीक है। बॉब के इक्विलिब्रियम में एक बात तय रखना कि जो आपका टी साइन थीटा है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से बैलेंस होगा और जो आपका टी कॉस थीटा है वो एम जी को बैलेंस करेगा। जैसे ही आप इन दोनों इक्वेशंस को एक दूसरे के साथ डिवाइड करते हैं, जब आप इन दोनों इक्वेशंस को एक दूसरे के साथ डिवाइड करते हैं तो आपको मिलता है टी टी कट जाता है, tan theta will be equals to electrostatic force by M G. आप यहाँ से देखो, यहाँ से एक क्वेश्चन तो ऐसा निकलता है, यहाँ से एक क्वेश्चन तो ऐसा निकलता है, बहुत बार आपसे बोला गया है कि फॉर इक्विलिब्रियम थीटा, आप इक्विलिब्रियम पे वो थीटा निकाल के दिखाइए। तो अगर आपको इक्विलिब्रियम पे वो थीटा चाहिए तो याद रखना कि ये tan inverse electric force by mg के बराबर होगा। इलेक्ट्रिक फोर्स में one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square लिख दो। लेकिन तुम्हारे इस क्वेश्चन में थीटा दे दिया गया है। तुम अगर ध्यान से देखोगे, तुम अगर ध्यान से देखोगे तो तुमको यहाँ पे एक राइट एंगल ट्रायंगल दिखाई देगा। हम तुमको दिखाते हैं, आ, थोड़ा राइट एंगल बनाना चाहते हैं, हाँ ध्यान से देखो तो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है तुम्हारे पास। उस राइट एंगल ट्रायंगल में, उस राइट एंगल ट्रायंगल को गौर से देखिए तो आपका ये हाइपोटेनस है जो 40 सेंटीमीटर का है और आपका बेस केवल 2 सेंटीमीटर का है और ये एंगल थीटा दिया हुआ है। तो जरूरत पड़ने पे जब थीटा काफी छोटा होता है, जब थीटा काफी छोटा होता है तो आपको याद होना चाहिए कि आप जो tan थीटा लिख रहे हो वो साइन थीटा के ही बराबर होता है और ये दोनों लगभग थीटा के बराबर होता है। कहने का मतलब आप सीधा सीधा टू बाई फोर्टी लिख सकते हो। तो tan थीटा के जगह पे टू बाई फोर्टी, कहने का मतलब वन बाई ट्वेंटी लिख सकते हो। tan थीटा जहां पे है वहां पे आप वन बाई ट्वेंटी लिख सकते हैं। तो ये थीटा का मसला आप देख लिए कि हाँ tan थीटा हम वहां से निकाल सकेंगे, ठीक है। अब थोड़ा आ जाओ नीचे, आपको तो क्वेश्चन में चार्ज निकालना था तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि electric force will be equals to M G का tan थीटा। tan थीटा आपको पहले से पता है। इलेक्ट्रिक फोर्स को आप लिख सकते हैं K Q square by distance R का square which is M G tan theta. याद रखना चार्ज निकालना है। तो यहीं से आप लिख सकते हो Q square is equals to M G tan theta, साथ में दोनों चार्जेस के बीच का जो डिस्टेंस था उसका स्क्वायर, नीचे के, के का मतलब हो गया one by four pi epsilon naught. तो फाइनली अगर आप चार्ज लिखना चाहो तो चार्ज हो जाएगा M G into tan theta into distance का स्क्वायर, नीचे आएगा आपका के का value one by four pi epsilon naught और इन सब का निकालना पड़ेगा आपको स्क्वायर रूट। तो ये फाइनल डाटा पुट करके आप सॉल्व कर लीजिएगा। क्वेश्चन में मास, tan थीटा हम निकाल चुके, के का वैल्यू आपको मालूम है nine into ten to the power nine, G nine point eight या टेन ले लीजिएगा, आर का वैल्यू चार सेंटीमीटर है, मीटर में बदल लीजिएगा, सॉल्व कीजिएगा, आंसर आएगा। तो हम इस क्वेश्चन में, अगर आपको लेवल वन का क्वेश्चन का डिस्कशन थोड़ा याद है, लेवल वन में भी इसका बेहतरीन क्वेश्चन है। इस टॉपिक में लेवल वन में भी बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन है जिसमें चार्ज का लीकेज, इन सबको लेके बहुत अच्छा क्वेश्चन सेट बनाया गया है, ठीक है। तो उसको ध्यान में रखना है और बाकी सारा प्रोसेस आपके पास है। ऐसा क्वेश्चंस बहुत जगह है तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन लिखा है, two particle A and B having charge Q and two Q respectively are placed on a smooth table with a separation D. A third particle C is to be clamped on the table in such a way that the particle A and B remains at rest on the table under electrical forces. What should be the charge on C and where should it be clamped? सबसे पहले तो इस Numerical को आप समझिए, समझना है। ये आपके पास एक स्ट्रेट लाइन है, यहाँ पे एक चार्ज है, इस पॉइंट को हम ए लिख देते हैं, इस पॉइंट को हम लोग बी लिख देते हैं। ए पे चार्ज है क्यू, बी पे चार्ज है टू क्यू। अच्छा, अभी के सिचुएशन में क्या ए और बी इक्विलिब्रियम में है? अभी के सिचुएशन में क्या ए और बी इक्विलिब्रियम में है? बिल्कुल नहीं है। ए को बी रिपेल कर रहा है लेफ्ट की तरफ, बी को ए रिपेल कर रहा है राइट की तरफ, छोड़ दीजिएगा, दोनों एक दूसरे से दूर जाएगा। और जब दोनों एक दूसरे से दूर जाएगा तो ऐसे सिचुएशन में आप इसको इक्विलिब्रियम में नहीं बोल सकते। अभी के हिसाब से अगर हमको फोर्सेस का डायरेक्शन बनाना पड़े, चलो रेड कलर से दिखाते हैं, तो ए पे लगने वाला, बी के कारण ए पे लगने वाला फोर्स लेफ्ट की तरफ है, this is force acting on A due to B.
और ए के कारण बी पे लगने वाला फोर्स राइट की तरफ है। This is force acting on B due to A. आप अगर चाहते हैं कि ये ए और बी इक्विलिब्रियम में आ जाए तो बीच में कहीं आपको एक थर्ड चार्ज पार्टिकल रखना होगा, मान लीजिए वो क्यू है, इसको आप सी कह दीजिए, ठीक है। पहले से दोनों चार्जेस के बीच का सेपरेशन डी दिया हुआ था, पहले से क्वेश्चन में पहले से दोनों चार्जेस के बीच का सेपरेशन डी दिया हुआ था। अभी आप ऐसा मान के चल रहे हैं कि आप जो थर्ड चार्ज रखे हैं वो ए से सपोज एक्स डिस्टेंस पे है, तो ऑब्वियसली मेरा वो थर्ड चार्ज बी से डी माइनस एक्स डिस्टेंस पे होगा, सही है, थर्ड चार्ज। आप ये सोचो कि आपको किसको इक्विलिब्रियम में करना है। इस क्वेश्चन को चुनने के पीछे मेरा कारण है। बेसिकली ऐसे Numerical में पूछा जाता है कि तीसरा चार्ज आप कहां रखेंगे कि वो तीसरा चार्ज इक्विलिब्रियम में हो, तीसरा चार्ज इक्विलिब्रियम में हो। उस समय आप सी पे लगने वाला फोर्सेस ड्रॉ करेंगे और उसको बैलेंस कर देंगे, आंसर आएगा। लेकिन इस क्वेश्चन में तीसरे चार्ज को इक्विलिब्रियम में नहीं लाना है। इस क्वेश्चन का थीम है कि ए और बी इक्विलिब्रियम में रहे, A and B remains at rest, A and B remains at rest. तो आपको ए पे और बी पे सोचना पड़ेगा, आपको सी पे नहीं सोचना। आपको सी के कारण ए पे, सी के कारण बी पे और खुद ए बी के बीच सोचना होगा, ठीक है। जरा गौर करो, सबसे पहले अगर आप चाहते हो कि ए मेरा इक्विलिब्रियम में आ जाए, ए इक्विलिब्रियम में आ जाए, तो उसके लिए जरूरी है कि सी निगेटिव हो, क्योंकि ये माइनस होगा तभी ए पे सी का फोर्स राइट की तरफ लगेगा। This is force acting on A due to C. और बी पे भी फोर्स लेफ्ट की तरफ लगेगा सी के कारण। This is force acting on B due to C. ठीक है, तो पहला चीज निगेटिव होना चाहिए। अब एक एक करके चलिए। फॉर ए इन रेस्ट, <clears throat> आपके अनुसार ए के रेस्ट में आने के लिए जरूरी है कि एफ नेट ऑन ए ये जीरो हो, और ये तभी पॉसिबल है जब force acting on A due to B और force acting on A due to C ये दोनों इक्वल मैग्नीट्यूड का हो। डायरेक्शन तो अपोजिट हमको दिख ही रहा है। चलिए थोड़ा कैलकुलेशन के लिए इक्वेशंस बनाते हैं।
तो यहाँ पे K charge of A Q, charge of B two Q, A और बी के बीच का दूरी डी का स्क्वायर। यहाँ पे K charge of A Q, charge of C capital Q और इन दोनों के बीच का दूरी विच इज एक्स का स्क्वायर। तो यहाँ पे के क्यू के क्यू कट गया, के क्यू और के क्यू से के क्यू और के क्यू कट गया, तो तुम्हारा एक रिलेशन आया है two Q by D square is equals to Q by X square, और इसको इक्वेशन वन मान लो। अब इसी कंसेप्ट को बी के ऊपर लगाओ, बी के ऊपर फॉर बी इन रेस्ट, आप चाहते हैं कि बी रेस्ट में आ जाए, उसके लिए F net on B zero हो, और ये तभी पॉसिबल है जब बी पे ए के कारण फोर्स और उसी बी पे सी के कारण फोर्स दोनों बराबर हो। तो बी पे ए के कारण फोर्स बराबर मतलब मैग्नीट्यूड बराबर, बी पे ए के कारण फोर्स के, बी और ए का चार्ज टू छूट गया हमसे, दोनों के बीच का डिस्टेंस का स्क्वायर, और बी टू क्यू और सी कैपिटल क्यू और नीचे दोनों के बीच का डिस्टेंस का स्क्वायर। तो इसमें से के और टू क्यू कट गया, के और टू क्यू कटे, के और टू क्यू, तो मेरे पास बच गया Q by D square is equals to capital Q by D minus X का स्क्वायर। This is equation two. आपको दोनों इक्वेशन मिल गया वन और टू। अब आप क्या करें ना, वन में टू से डिवाइड करें, इससे क्या होगा, बहुत सारा वेरिएबल जो आप मान के बैठे वो कट जाएगा। <clears throat> Dividing equation one by two, one में टू से डिवाइड करते हैं, two Q by D square और लेफ्ट हैंड साइड में Q by D square is equals to right में क्यू बाई एक्स स्क्वायर और राइट में Q by D minus X का स्क्वायर। देखिए भाई क्यू क्यू कटा, डी स्क्वायर डी स्क्वायर कटा, तो यहाँ से सॉल्व करते हुए अगर चलोगे तो लेफ्ट हैंड साइड में टू बचा है और राइट हैंड साइड में डी माइनस एक्स का स्क्वायर ऊपर बचेगा और नीचे एक्स का स्क्वायर होगा। तो जब हम लोग इसमें से एक्स का स्क्वायर कैंसिल कर दे, स्क्वायर कैंसिल कर दे, तो लेफ्ट हैंड साइड में रूट टू आ गया, यहाँ पे d minus x by x है, एक्स से मल्टीप्लाई करो, एक्स से मल्टीप्लाई करो तो root two x is d minus x, x को लेफ्ट में भेज दो तो ये वैल्यू आ रहा तुम्हारा root two x plus x is equals to d, या फिर x का वैल्यू हो गया d by one plus root two. तो ये आपको वो पोजीशन मिल गया, ये आपको वो पोजीशन मिल गया जहां चार्ज पार्टिकल को रखने से, तीसरे चार्ज पार्टिकल को रखने से आप उस पे ए या बी को इक्विलिब्रियम में ला सकते हैं। लेकिन ये तो पोजीशन मिला, आपसे चार्ज का भी मैग्नीट्यूड तो पूछा है ना, तो आप चाहे इक्वेशन वन का सहारा ले ले या इक्वेशन टू, किसी में भी एक्स का ये डाटा पुट कर दीजिएगा ना तो आपको क्यू मिल जाएगा। चलिए हम लोग इक्वेशन वन देख पा रहे सीधा सीधा, तो इक्वेशन वन से ही बात करते हैं। ये लेफ्ट वाला इक्वेशन वन, इक्वेशन वन से अगर हमसे कोई कोई क्यू पूछ ले, इक्वेशन वन में अगर हमसे कोई क्यू पूछ ले, थोड़ा यहाँ जगह नहीं है, सबसे ऊपर सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है, सबसे ऊपर सॉल्व कर रहे हैं, यहाँ पे बना रहे हैं हम लोग। For value of Q third charge, क्या हम लोग थर्ड चार्ज का वैल्यू निकालने जा रहे हैं। उसके लिए मेरा पहला इक्वेशन था two Q by D square और नीचे क्यू बाई एक्स स्क्वायर। तो क्या हम यहां से क्यू का वैल्यू लिख सकते हैं ऐसे, two Q x square by D square. तो ये आ गया हम लोगों का two Q by D square. अब चलो एक्स का स्क्वायर करो, एक्स देख लो एक बार नीचे, एक्स था d by one plus root two, x था हम लोगों का d by one plus root two का स्क्वायर। तो तुम देख पाओगे डी स्क्वायर कट जाएगा और तुम्हारे पास वैल्यू होगा two Q divided by one plus root two का स्क्वायर। इतना चार्ज का मैग्नीट्यूड होना चाहिए, चार्ज का मैग्नीट्यूड इतना होना चाहिए, साइन निगेटिव होना चाहिए और उसके रखने का पोजीशन आप एक्स ऑलरेडी निकाल चुके हैं। तो तीनों पैरामीटर बारी बारी से आपके पास है। पूरा क्वेश्चन एक बार देखने का कोशिश कीजिए, बेहतरीन क्वेश्चन। बोला गया था कि दो पार्टिकल ए और बी <clears throat> जिसका चार्ज क्यू और टू क्यू है रिस्पेक्टिवली, उन दोनों को एक स्मूथ टेबल पे रखा गया कुछ सेपरेशन डी पे। बोला गया एक थर्ड चार्ज पार्टिकल सी को भी बीच में कहाँ क्लैंप किया जाए ताकि ए और बी रेस्ट में रहे, ठीक है, इलेक्ट्रिकल फोर्सेस के इन्फ्लुएंस में। What should be the charge on third and where should it be clamped, कितना चार्ज होगा थर्ड पे और कहाँ रखा जाएगा। तो चार्ज का मैग्नीट्यूड आपके पास है two Q by one plus root two का स्क्वायर और पोजीशन आपके पास आया था d by one plus root two, d by one plus root two, पूरा कंसेप्ट आपके पास।
एक्सप्लेन है, ठीक है। <clears throat> Numerical बहुत अच्छा, ध्यान लगाना, चीजों को समझने पे जोर देना, ठीक है, ये बहुत अच्छा रहा। आगे बढ़ते, धीरे धीरे आगे बढ़ते। Question number 15, <clears throat> Two identically charged particles are fastened to the two ends of a spring of a spring constant 100 Newton per meter. The natural length of the spring is 10 centimeter. The system rests on a smooth horizontal table. If the charges on each particle is given 2 into 10 power minus 8 coulomb, find the extension in the length of the spring, assuming that extension is small as compared to natural length. Justify this assumption after this, after you solve the problem. <clears throat> गौर करना, थोड़ा समझना, फिगर को ही समझना, थोड़ा देखिएगा। सपोज हमारे पास ये एक स्प्रिंग है, ये स्प्रिंग का नेचुरल लेंथ है। अब आप स्प्रिंग के दोनों एंड पे सेम चार्ज पार्टिकल, मतलब चार्ज पार्टिकल है, इक्वल चार्ज है, उसको अगर आप अटैच कर देंगे तो वो दोनों एक दूसरे को रिपेल करेगा, दोनों एक दूसरे को रिपेल करेगा। रिपल्सन की वजह से, रिपल्सन की वजह से इस स्प्रिंग में एक इलोंगेशन हो जाएगा। रिपल्सन की वजह से स्प्रिंग में इलोंगेशन होगा। अब जो आपके पास लेंथ है वो L प्लस एक्स हो जाएगा। अब जो आपके पास लेंथ है वो L प्लस एक्स हो जाएगा। और बिकॉज दोनों पे चार्ज सेम साइन का लेना है तो इक्विलिब्रियम तभी स्टैब्लिश होगा। इक्विलिब्रियम के बारे में सोचिएगा, इक्विलिब्रियम यहां तभी स्टैब्लिश होगा जब चार्ज पार्टिकल पे लगने वाला, जो चार्ज पार्टिकल पे लगने वाला दूसरे चार्ज के कारण इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, ये चार्ज पे लगने वाला इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है रिपेल्सन का, वो स्प्रिंग के अट्रैक्टिव फोर्स से बैलेंस हो जाए। स्प्रिंग एक दूसरे को खींच रहा है, ये स्प्रिंग का अंदर वाला फोर्स है, तभी ये सिस्टम रुकेगा, <clears throat> नहीं तो चार्जेस एक दूसरे को रिपेल करता रहेगा। सही है। अब आ जाओ यहाँ पे छोटा सा कैलकुलेशन है, उस कैलकुलेशन को हम लोग परफॉर्म करते हैं, जरा देखना और समझना।
याद रखो, for equilibrium of charge, charge के इक्विलिब्रियम में जो स्प्रिंग का फोर्स है और जो इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सन वो बैलेंस होगा। स्प्रिंग का फोर्स आप लिखेंगे के एक्स और के मतलब स्प्रिंग कांस्टेंट, ओके, और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स में लिखेंगे one by four pi epsilon naught Q Q by दोनों के चार्जेस के बीच के डिस्टेंस का स्क्वायर, एल प्लस एक्स का स्क्वायर, एल प्लस एक्स का स्क्वायर। अब देखिए, वैसे तो हम ये चाहेंगे कि आप पूरा एल प्लस एक्स का स्क्वायर लेके क्वाड्रेटिक बना के बढ़िया से सॉल्व करके अपना आंसर निकालें, लेकिन जैसे हम लास्ट में देख रहे हैं assumption after you solve the problem, आप क्या मान के चले हैं ये देखिए। देखिए हमारे पास जो स्प्रिंग का नेचुरल लेंथ पहले से 10 सेंटीमीटर दिया हुआ था ना, वो बड़ा होगा। सिंस जो हमारा x आएगा, इलोंगेशन आएगा, वो L के कंपैरिजन में काफी छोटा होगा। तो जहां आप L प्लस एक्स लिख रहे हो ना, इजी कैलकुलेशन के लिए आप L मान लो और इक्वेशन वन को थोड़ा इजी कर लो। सो इक्वेशन वन बिकम्स, तुम्हारा इक्वेशन वन क्या हो जाएगा, तो इक्वेशन वन हो जाएगा स्प्रिंग फोर्स के एक्स और राइट हैंड साइड में electrical force one by four pi epsilon naught, दोनों चार्जेस और चार्जेस के बीच का डिस्टेंस L प्लस एक्स नहीं, केवल L, L का स्क्वायर। इसको सॉल्व करके आप अपना इलोंगेशन निकाल दीजिए, जो आएगा वही आंसर होगा। ठीक है, इसको सॉल्व करके आप अपना इलोंगेशन निकाल लीजिए, जो आएगा वही आंसर होगा। तुमको क्या निकालना है, assuming that extension is small as compare to natural length, find the extension. Extension काफी स्मॉल है नेचुरल लेंथ से, इसी कारण से हम लोग इस लाइन को यूज किए कि x को L के कंपैरिजन में आप नेग्लेक्ट कर देंगे। जब आप x को L के कंपैरिजन में काफी नेग्लेक्ट कर देंगे तो जहां पे L प्लस एक्स था वहां L लिख के बना सकते हैं। यहां से x निकाल लीजिए, then x will be equals to nine into ten to the power nine, charges का value two into ten to the power minus eight था, दोनों चार्ज इक्वल था, two into ten to the power minus eight. नीचे k आ रहा है स्प्रिंग कांस्टेंट ये वाला, तो k क्वेश्चन में हंड्रेड मेंशन है और डिस्टेंस जो है वो दस सेंटीमीटर था, ten into ten to the power minus two का स्क्वायर। आराम से सॉल्व कर लो, एक्स मिल जाएगा। ठीक है, तो ये तुम्हारे पास Numerical, ठीक है, बढ़िया से समझ में आए। आओ आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
क्वेश्चन नंबर 16 लिखा है, a particle having a charge of 2 into 10 to the power minus 6 coulomb. A particle having a charge of 2 into 10 to the power minus 6 coulomb and a mass of 100 gram is placed at the bottom of a smooth inclined plane of inclination 30 degree. Where should another particle B having same charge and mass be placed on the incline so that it may remains in equilibrium? थोड़ा मैकेनिक्स। आप सबसे पहले इंक्लाइन का एक फिगर अप्रोप्रिएट बनाएं। या आपके पास कोई इंक्लाइन है जिसका angle of inclination 30 degree question में मेंशन है। अब इस इंक्लाइन के ऊपर कोई एक ब्लॉक जिसका मास m है, चार्ज q है, उसको आप रख दीजिए। अब देखिए अगर ये सरफेस स्मूथ है तो ये नीचे की तरफ फिसलता हुआ गिरेगा, सही है। लेकिन इसको रोकने के लिए एग्जैक्टली सेम मास का एक बॉडी इंक्लाइन के बॉटम में सेम चार्ज कंटेन करके इसको फिक्स्ड कर दिया गया, फिक्स्ड। अब देखो होगा क्या, फ्री बॉडी डायग्राम के बारे में सोचो, फ्री बॉडी डायग्राम के बारे में सोचो। मेरे ऊपर वाले देखो, इसको पार्टिकल आप ए मान ले, इसको आप पार्टिकल ए मान ले जिसको आप नीचे में फिक्स किए, और इसको पार्टिकल बी मान ले जिसको आप ऊपर में रखे, ठीक है। पूछा वेयर शुड अनदर पार्टिकल, मान लीजिए ए के रिस्पेक्ट में अनदर पार्टिकल को आप आर डिस्टेंस पे रखे थे, तो बी पे फ्री बॉडी डायग्राम को समझो, बी पे फ्री बॉडी डायग्राम को समझो। हम्म, देखो जरा, बी पे नीचे की तरफ लग रहा है एमजी इसका, सही है। बी पे ए के वजह से एक रिपल्सन फोर्स काम कर रहा है ऊपर की तरफ, बी को ए रिपेल कर रहा है ऊपर की तरफ, सही है। बी पे एक नॉर्मल रिएक्शन भी लग रहा है जिसका काम नहीं है, लेकिन फिर भी हम बस ड्रॉ कर देते हैं। ये नॉर्मल रिएक्शन भी लग रहा है, तो ये नॉर्मल है, ये एमजी है, और ये इलेक्ट्रिकल फोर्स है, Electrostatic फोर्स है रिपल्सन वाला, ठीक है। अब जरा इसको ध्यान से देखो, क्या मेरे इस एमजी का एक कंपोनेंट, एमजी का एक कंपोनेंट यहां पर नीचे की तरफ काम कर रहा है?
ये mg का एक कंपोनेंट। अगर ये एंगल थीटा है तो आप लोगों को ये चीज पहले से पता होता है, हम लोग जैसे पहले से काम करके रखे हैं कि अगर ये एंगल थीटा होता है तो ये एंगल थीटा आता है, तो mg का इधर वाला कंपोनेंट mg का साइन थीटा होगा। अगर आप चाहते हैं कि B जहां आपको अभी दिख रहा है वहीं मेंटेन रहे, तो ये तभी पॉसिबल है जब नीचे की तरफ का mg sin थीटा और ऊपर की तरफ का इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सन ए की वजह से ये बैलेंस हो जाए। सही है, कहीं फ्रिक्शन व्रिक्शन का कोई चर्चा है नहीं तो हम लोग नॉर्मल पे ज्यादा ध्यान नहीं देंगे। फॉर, फॉर इक्विलिब्रियम ऑफ बी, आप चाहते हैं कि बी इक्विलिब्रियम में हो, ये तभी पॉसिबल होगा जब mg sin थीटा ऊपर लगने वाले इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सन से बैलेंस हो। आप लिख सकते हैं that mg sin theta electrostatic repulsion को आप लिख सकते हैं one by four pi epsilon naught, दोनों का चार्ज सेम है तो q इंटू क्यू और दोनों के बीच का डिस्टेंस आर स्क्वायर है। याद रखिए आपको सेपरेशन निकालना था, आपको ए और बी के बीच का ये डिस्टेंस निकालना था। Where should another particle having same charge and mass be placed, कहां रखोगे अगला पार्टिकल बी, तो आपको ये आर निकालना था। Therefore R square is equals to one by four pi epsilon naught, दोनों क्यू का मल्टीप्लीकेशन डिवाइड करो एम जी साइन थीटा से, और जब ये डिवीजन हो जाए, जब ये डिवीजन हो जाए उसका रूट ले लेना, तुमको आर मिल जाएगा। Then R will be equals to nine into ten to the power nine. Charges कितना है भाई, चार्जेस कितना है, two into ten power minus six, two into ten to the power minus six, एक और है two into ten to the power minus six, ठीक है। अब दोनों बॉब्स का मास कितना है, सौ ग्राम, सौ ग्राम के लिए जीरो पॉइंट वन के जी लिख दिए, जी का वैल्यू टेन ले लीजिए और sine thirty degree, sine thirty degree one by two put कर दिए। आराम से सॉल्व कीजिए, उसका रूट निकाल दीजिए, आपको आर मिल जाएगा, ठीक है। ये है तुम्हारा कंसेप्ट। इस तरह से न्यूमेरिकल्स को सोचना है, समझना है, इस तरह से Numerical को सोचना और समझना है। क्लियर है? एकदम सिंपल। एम जी साइन थीटा चल रहा है, यहां से ऐसे सोचना है और इस तरह से न्यूमेरिकल्स को निकालना है। क्लियर है? बहुत बढ़िया। आइए थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, लिखा है two particles A and B each carrying a charge Q are held fixed with a separation d between them. A particle C having mass m and charge Q is kept at the middle point of the line AB. If it is displaced through a distance x perpendicular to AB, what would be the electrical force experienced by it? Assuming x is very less than d, show that this force is proportional to x. Under what condition will the particle C execute SHM motion if it is released after such a small displacement? Find the time period of oscillation if these conditions are satisfied and so on. बड़ा क्वेश्चन है और बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। एक फिगर बना रहे हैं, उसी फिगर के बेसिस पे ये सही गलत होना और स्टार्ट होता है Numerical सॉल्व होना। पहले तो आपको सबको फिगर समझना है इसका। आपके पास दो चार्ज पार्टिकल है, एक यहाँ है Q1, सिमेट्री में एक यहाँ है Q2। हाँ, दोनों ही चार्जेस का मैग्नीट्यूड सेम है, दोनों ही चार्जेस का मैग्नीट्यूड आप सेम ले लीजिएगा। क्वेश्चन बोला है कि Q1 और Q2 दोनों बराबर है, मान लीजिए Q ले लीजिए, मान लीजिए आप Q ले लिए, जस्ट अ मिनट, ओके। तो देखो, इसको आप A चार्ज मान रहे हो, इसको आप B चार्ज मान रहे हो और सेंटर पे एक और चार्ज रखा हुआ है। मान लो अगर सेंटर पे आप किसी चार्ज, थर्ड चार्ज को रखोगे बिना, तो उस पे लगने वाले नेट फोर्स का वैल्यू जीरो होगा। कारण है कि दोनों चार्जेस उसको रिपेल करेगा और रिपल्सन की वजह से they cancelled out each other because forces का मैग्नीट्यूड इक्वल होगा, डायरेक्शन अपोजिट है। लेकिन आप उस तीसरे चार्ज को इस वर्टिकल लाइन जो एबी के परपेंडिकुलर लाइन है उस पर आप डिस्प्लेस करके, उस पर आप डिस्प्लेस करके मान लीजिए यहां पहुंचा दिए, ठीक है। कितना डिस्प्लेसमेंट दिए हैं, एक्स डिस्प्लेसमेंट दिए हैं, और उसको आप यहां पहुंचा दिए, मान लीजिए उस चार्ज का नाम है क्यू नॉट। तो अब समझो ऐसे कि जो मेरा Q1 है वो Q नॉट को रिपेल करेगा, जो मेरा Q2 है वो भी Q नॉट को रिपेल करेगा। तो अब जरा एक फ्री बॉडी डायग्राम अच्छे से समझते चलिए। जो मेरा Q1 है वो Q नॉट को इस डायरेक्शन में रिपेल कर रहा है, फिगर को देख लीजिएगा ध्यान से, एट द सेम टाइम जो मेरा Q2 है वो भी मेरे इस Q naught को रिपेल करेगा इस डायरेक्शन में, सही है। तो Q1 और Q2 दोनों मेरे Q naught को रिपेल करेगा। सपोज उस फोर्स को हम लोग F से दिखाते हैं, दोनों फोर्स इक्वल मैग्नीट्यूड का होगा, डायरेक्शन आपके सामने। आप अगर इस फोर्स का वैल्यू अभी लिखेंगे, बाद में लिखेंगे, तो दोनों फोर्सेस इक्वल मैग्नीट्यूड का होगा। कारण क्या है कि दोनों चार्ज सेम है, Q1 और Q2 सेम है, Q naught तो सेम है ही, और जो डिस्टेंस भी आपको दिखाई दे रहा है ना, मान लीजिए इस पॉइंट को हम लोग D नाम से देते, A से D तक और B से D तक, ये दोनों बराबर है। चलो हम लोग उस डिस्टेंस को थोड़ी देर के लिए R लिख देते हैं, R। चलिए थोड़ा सा कंपोनेंट रिजॉल्व कीजिए क्योंकि हमको नेट फोर्स निकालना है, तो हम लोग है ना कुछ एंगल्स मान के चलते हैं। Suppose this angle is theta, तो सिमेट्री की वजह से इधर भी थीटा, तो क्या ये अंदर वाला एंगल भी थीटा थीटा बनेगा? बिल्कुल बनेगा। जरा गौर करो, मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे तरफ जो फोर्स लग रहा है उसका दो कंपोनेंट है। एक कंपोनेंट है यहां से लेफ्ट की तरफ, एक कंपोनेंट है यहां से लेफ्ट की तरफ, वो कितना है तो F का साइन थीटा, और एक कंपोनेंट है यहां से ऊपर की तरफ, वो कितना है तो वो है F का कॉस थीटा। अब राइट हैंड साइड में जो आपको F दिखाई दे रहा है ये वाला, इसका भी दो कंपोनेंट है, राइट की तरफ एक कंपोनेंट आपको दिख रहा है, ये कितना है तो ये भी है F साइन थीटा, और एक कंपोनेंट ऊपर की तरफ दिखाई दे रहा है वो भी है F cos theta, तो टू एफ कॉस थीटा। तुम जरा फिगर को ध्यान से देखो, क्या हॉरिजेंटल के डायरेक्शन में जो मेरा F साइन थीटा और F साइन थीटा लग रहा है वो कैंसिल हो जाएगा? तो F साइन थीटा और F साइन थीटा दोनों कैंसिल। जब दोनों F साइन थीटा एक दूसरे को कैंसिल कर ले रहा है तो नेट फोर्स जो मेरे उस थर्ड चार्ज क्यू नॉट के ऊपर लग रहा है वो टू एफ कॉस थीटा है, ठीक है ना। फिगर में जो आप देख पा रहे हैं वहां से आप कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जो एफ नेट लग रहा है ऑन थर्ड चार्ज, अच्छा थर्ड चार्ज को क्यू नॉट नहीं लेना है, थर्ड चार्ज को क्यू लेना है। यहाँ देखो ना, यहाँ लिखा हुआ है चार्ज क्यू, तो क्यू नॉट छोड़ दीजिए थोड़ी देर के लिए, क्यू समझिए। ऑन थर्ड चार्ज क्यू, तो क्या हम उस पे लगने वाले एफ नेट का वैल्यू लिखेंगे F two F cos theta, क्योंकि दोनों फोर्सेस बराबर है, two F cos theta. Two F का वैल्यू लिख रहे हैं के क्यू क्यू, क्योंकि Q1 भी Q है, Q2 भी Q है, और जो थर्ड चार्ज है वो भी Q है। Q1 Q2 और Q1 और Q2 के बीच का डिस्टेंस R का स्क्वायर। फिगर को ध्यान से देखिए और कॉस थीटा सोचिए। चलिए ये एंगल थीटा है, ये एंगल थीटा है, तो कॉस थीटा आपका बेस, बेस कहने का मतलब x और हाइपोटेनस बोलने का मतलब r, तो कॉस थीटा मेरा बेस बाय हाइपोटेनस होगा, बेस बाय हाइपोटेनस। तो उस चार्ज पार्टिकल पे लगने वाले नेट फोर्स का वैल्यू हो गया two K Q and Q is Q square X by नीचे R square and R becomes R cube. उस आर का वैल्यू पुट करते हैं, उस आर का जो स्मॉल आर आपको ट्रायंगल में दिखाई दे रहा है हाइपोटेनस के फॉर्म में, उसका वैल्यू पुट करते हैं टू के क्यू क्यू एक्स, और नीचे जो आपको आर दिखाई दे रहा है वो दोनों चार्जेस के बीच एक सेपरेशन था। पहले से देखो तो क्वेश्चन में Q1 और Q2 के बीच का सेपरेशन दिया हुआ कुछ डी सेपरेशन, उनके बीच का सेपरेशन डी था, मतलब आपको Q1 और Q2 के बीच का सेपरेशन डी है, Q1 और Q2 के बीच का सेपरेशन ये डी है। तो आप जब यहाँ पे आर लिखते हैं तो क्या इस आर के लिए आप अंडर रूट परपेंडिकुलर का स्क्वायर और बेस का स्क्वायर लगाएंगे और साथ में उसका क्यूब करेंगे, क्यूब दिया हुआ है ना यहाँ, तो आपके पास इस नेट फोर्स का वैल्यू हो रहा है, आपके पास इस नेट फोर्स का वैल्यू हो रहा है that F net will be equals to, आपका जो नेट फोर्स है वो है two K Q square X by X का square plus D square by four का पावर थ्री बाई टू। ये आपका नेट फोर्स है। अगर कोई आपसे नेट फोर्स पूछता है कि एक्स डिस्प्लेस करने के बाद उस थर्ड चार्ज पे लगने वाला नेट फोर्स बताओ, तो ये तुम्हारा नेट फोर्स है। अब आ जाओ थोड़ा क्वेश्चन के हिसाब से इसको एडजस्ट करते हैं। नेट फोर्स पूछा, ये आपका आंसर आ गया। क्वेश्चन के हिसाब से एडजस्टमेंट देखो, क्वेश्चन के ए पार्ट में पूछा था if it is displaced through a distance x perpendicular to A B what should be the electric force experienced by it. तो ये आंसर तुम्हारे ए का है, ये जो अभी आ चुका है ये तुम्हारा आंसर ए है। This is for answer A, A है। अब बी के लिए चलो काम करो। बी के लिए आपको क्या बोल रहा है वो सुनो। बी में बोला है assuming x is very less than d, मान के चलिए कि x का वैल्यू d से काफी कम है। Show that this force is proportional to x. तो ऐसे केस में आप ये प्रूफ करके दिखाओ x d से काफी छोटा है, x d से काफी छोटा है, तो आपको ये प्रूफ करके दिखाना है कि ये फोर्स जो है वो x के साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। चलो देखते हैं। देखिए थोड़ा सा इस मैथमेटिकल टर्म्स पे ध्यान रखिए। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आपको ये मान के चलना है कि x जो है वो हमारे d से काफी छोटा है। अगर ऐसा है तो जहां भी x square plus d square by four है उसको आप x स्क्वायर को नेग्लेक्ट कर दीजिएगा तो d स्क्वायर बाई फोर लिखिएगा। तो आपके, तो आपके लिए जो नेट फोर्स का इक्वेशन है वो नेट फोर्स का इक्वेशन आपके पास बनेगा, नेट फोर्स का इक्वेशन आपके पास बनेगा two K Q square X square और नीचे आपके पास बनेगा डी स्क्वायर बाई फोर पे पावर थ्री बाई टू। अच्छा ये एक्स स्क्वायर नहीं है ना, ये एक्स स्क्वायर तो नहीं है, वहां ऊपर में एक्स है, ठीक है। तो two K Q square X by D square by four पे पावर थ्री बाई टू। तो क्या तुम यहाँ पे ये देख पा रहे हो कि जो आपका नेट फोर्स है that is proportional with X, यही तो हम लोग को बी में प्रूफ करना था। F net is proportional with X, यही तो आपको बी में प्रूफ करना था, सही है। अब चलो सी में देखते हैं क्या पूछा है। सी में पूछा है under what condition will the particle C execute SHM motion if it is released after such a small displacement? किस कंडीशन में तुम्हारा ये फोर्स जो है वो एसएचएम के फोर्स इक्वेशन को फॉलो अप करेगा? उसके लिए हम फिगर पे आपसे दो मिनट कुछ बात करना चाहेंगे, आप फिगर को देखिए ध्यान से। अच्छा, यहाँ पे हम आपसे दो कंडीशन बोल रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। मेरा Q1 और Q2 पॉजिटिव है, मेरा Q1 और Q2 पॉजिटिव है और जो Q है, जो थर्ड चार्ज है वो भी पॉजिटिव है। अगर ऐसा होगा तो Q1 और Q2 उसको रिपेल करेगा और रिपल्सन की वजह से नेट फोर्स ऊपर आएगा, नेट फोर्स ऊपर आएगा, डिस्प्लेसमेंट भी ऊपर, नेट फोर्स भी ऊपर। तो पार्टिकल को अगर छोड़ोगे ना तो वो वापस नहीं आएगा, वो और दूर जाएगा। अगर Q1 और Q2 मेरा पॉजिटिव होता जो है भी, और जो मेरा थर्ड चार्ज है वो निगेटिव रहता, माइनस, तो Q1 भी उसको नीचे खींचता, Q2 भी उसको नीचे खींचता, तो इसका रिजल्टेंट फोर्स नीचे की तरफ आता। मैग्नीट्यूड यही होता टू एफ कॉस थीटा, लेकिन उसका डायरेक्शन नीचे होता है अगर वो तीसरा चार्ज निगेटिव होता तो। और वैसे केस में एक बार आप उसको डिस्प्लेस करके छोड़ते तो वो वापस से मीन पोजीशन की तरफ आता। कहने का मतलब जो एसएचएम का सिंपल कंडीशन होता है कि पार्टिकल को जब अपने मीन पोजीशन से डिस्प्लेस करके छोड़ा जाए तो वो वापस से मीन पोजीशन की तरफ जाने का टेंडेंसी शो करता है। वो अच्छा तभी यहाँ पे बन बैठेगा या फिट बैठेगा जब आपका तीसरा चार्ज निगेटिव हो। दोनों Q1 और Q2 पॉजिटिव है तो तीसरा निगेटिव हो, तब ऐसे केस में फोर्स का डायरेक्शन डिस्प्लेसमेंट के अपोजिट डायरेक्शन में आएगा। तो चलो इसी कंसेप्ट के साथ हम छोटा सा मैथमेटिक्स नीचे देखते हैं। मान के चलिए ऐसा, मान के चलिए ऐसे कि अगर आपका थर्ड चार्ज क्यू निगेटिव हो और जो आपके x का वैल्यू है वो d से काफी छोटा हो, दो कंडीशन होना चाहिए, एक तो थर्ड चार्ज निगेटिव भी होना चाहिए और दूसरा जो x है वो d से कम भी होना चाहिए। तो ऐसे केस में आपका जो एफ नेट आएगा ना वो two K Q square direction point of view से माइनस एक्स लग जाएगा क्योंकि एक्स के अपोजिट डायरेक्शन में वो काम करेगा, और नीचे आपके पास हो जाएगा डी स्क्वायर बाई फोर पे पावर थ्री बाई टू। ठीक है, ये कब होगा? जब मेरा तीसरा चार्ज निगेटिव हो, जब मेरा तीसरा चार्ज निगेटिव हो और x का वैल्यू निगेटिव, x का वैल्यू d से काफी कम हो। तो ऐसे केस में, ऐसे केस में आप ये देख पा रहे होगे यहाँ पर, ऐसे केस में आप ये देख पा रहे होंगे यहाँ कि आपका जो एफ नेट है that is proportional with negative of x and this is called simple harmonic motion. मतलब उस केस में चार्ज जो है वो एसएचएम शो करेगा। अब हम इसका टाइम पीरियड के लिए काम कर रहे हैं। नेट फोर्स को लिख सकते हैं mass into acceleration which is equals to, minus को बाहर ले लेते हैं, two K Q square X by नीचे में डी स्क्वायर बाई फोर पे पावर थ्री बाई टू। तो क्या हम यहां से एक्सेलरेशन लिख सकते हैं minus two K Q square by X, नीचे एम आ जाएगा और ये डी स्क्वायर बाई फोर पे पावर थ्री बाई टू आ जाएगा। बिल्कुल आ गया, एक्सेलरेशन आ गया। ये हमारे for SHM of थर्ड चार्ज, ये थर्ड चार्ज के एसएचएम के लिए एक्सेलरेशन का इक्वेशन है। तो आप एसएचएम के टाइम पीरियड का भी फॉर्मूला पढ़े हैं, two pi under root displacement by acceleration. Magnitude थोड़ी देर के लिए भूल जाइए, magnitude sorry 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 negative sign भूल जाइए, मैग्नीट्यूड केवल लेके चलिए, निगेटिव साइन भूल जाइए, केवल मैग्नीट्यूड लेके चलिए। तो आपके टाइम पीरियड का फॉर्मूला होगा टू पाई अंडर रूट। देखिए डिस्प्लेसमेंट बाय एक्सेलरेशन कीजिए, तो डिस्प्लेसमेंट बाय एक्सेलरेशन कीजिएगा तो आएगा M D square by four पे पावर थ्री बाई टू, और नीचे क्या आ रहा है, नीचे आ रहा है टू के क्यू स्क्वायर। ये तुम्हारा टाइम पीरियड है, ठीक है। बेहतरीन Numerical, और आपको ऐसे न्यूमेरिकल्स को एकदम पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ विथ होल कॉन्सेप्ट दिमाग में रखना चाहिए। तो प्रोसेस देख लो, बहुत लंबा चौड़ा है, ध्यान से। आपको बोला गया दो पार्टिकल ए और बी है, दोनों के पास चार्ज क्यू है। हम वैसे स्मॉल क्यू लेके बना दिए हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, आप कैपिटल क्यू भी ले लेंगे, कोई इशू है नहीं, ठीक है। Are held fixed with a separation d between them. A particle C having mass m and charge small q is kept at the middle point. ठीक है। अब उसके बाद फिर सारा का सारा पहले हम लोग को नेट फोर्स निकालना था, उस थर्ड चार्ज पे निकाला गया। फिर हम लोगों को x का वैल्यू d से काफी छोटा है, इसको एज्यूम करके net force is proportional to x होगा, ये दिखाना था, दिखाया गया। फिर आपसे पूछा गया कि भाई ये मोशन एसएचएम में कैसे आ सकता है, तो बताया गया दो चीज कि देखिए Q1 Q2 का जो साइन होगा Q3 का साइन उसका उल्टा होना चाहिए। अगर ये Q1 Q2 प्लस है तो Q3 माइनस हो, अगर ये Q1 Q2 माइनस है तो Q3 प्लस हो, और साथ में ये जो x का वैल्यू है वो d से काफी कम हो, तो ऐसे केस में आपका फोर्स जो है वो निगेटिव ऑफ डिस्प्लेसमेंट के साथ प्रोपोर्शनल होता है, फोर्स जो है वो निगेटिव ऑफ डिस्प्लेसमेंट के साथ प्रोपोर्शनल होता है और मोशन को आप एसएचएम प्रूफ कर पाते हैं। यहां तक एक बार अगर ये एसएचएम आ गया तो फोर्स को एमए से इक्वेट किए और वहां से एक्सेलरेशन निकालें और फिर एक्सेलरेशन और डिस्प्लेसमेंट को यूज करके टाइम पीरियड निकालें, ठीक है। बहुत बहुत बढ़िया, इसको जरूर आप रिपीट करें, दो चार बार इसको बनाने का कोशिश करें, तब ये फाइनल आपके पास मिलेगा, ठीक है। वेरी गुड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। <clears throat> लिखा electric force experience by a charge of one into ten to the power minus six coulomb is one point five into ten to the power minus three newton. Find the magnitude of electric field at the position of the charge. ठीक है, तो देखो कोई भी चार्ज पे अगर वो किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा है तो उस पर एक फोर्स लगता है। आपको याद होगा कोई भी चार्ज को अगर आप इलेक्ट्रिक फील्ड, मान लीजिए जैसे आपके पास एक एग्जिस्टिंग इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये रहा आपका इलेक्ट्रिक फील्ड, तो अगर यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड ई है और इस सिस्टम में आप एक चार्ज क्यू रख देते हैं तो उस पे लगने वाला इलेक्ट्रिक फोर्स होता है क्यूई के बराबर, सही है ना। अगर वो चार्ज पॉजिटिव होता है तो फोर्स का वही डायरेक्शन होता है जो हमारे इलेक्ट्रिक फील्ड का है, और अगर वो चार्ज निगेटिव होता है तो फोर्स अपोजिट में होता है। लेकिन यहाँ पे अगर मैग्नीट्यूड वाइज जाइएगा तो फोर्स का मैग्नीट्यूड सीधा क्यूई के बराबर है। आपको क्या निकालना है, find magnitude of electric field. तो अगर आपको इलेक्ट्रिक फील्ड चाहिए तो जस्ट फोर्स में चार्ज से डिवाइड कर दो। फोर्स का वैल्यू लिखा हुआ है 1.5 ten to the power minus 1.5 into ten to the power minus three newton, ये फोर्स लिखा हुआ है। और जिस चार्ज पे ये दिया गया फोर्स है वो है 1 into ten to the power minus six newton, 1 into ten to the power minus six coulomb, ये फोर्स चार्ज है। तो क्या हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो ये 1.5 into ten to the power three newton per coulomb आएगा। This is electric field intensity at that point. उस पॉइंट पे जहां चार्ज रखा हुआ था इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का वैल्यू है 1.5 into ten to the power three newton per coulomb. Clear है? बहुत सिंपल। क्वेश्चन नंबर 19 लिखा है two particles A and B having charge of 2 into ten to the power minus six coulomb and minus four into ten power minus six coulomb respectively are held fixed at a separation of this 20 centimeter. Locate the point or points on the line AB where A, the electric field is zero, B, the electric potential is zero. सबसे पहले तो आप इसका एक फिगर बनाने का कोशिश करें। ये आपके पास यहाँ पे मान लो एक चार्ज पार्टिकल है Q1, जो हमारा क्वेश्चन के हिसाब से 2 माइक्रोकुलम है, और यहाँ पे एक चार्ज पार्टिकल है Q2 जो तुम्हारे क्वेश्चन के हिसाब से माइनस फोर माइक्रोकुलम है, निगेटिव पॉजिटिव। आपको सब, हाँ, और इनके बीच का डिस्टेंस है, इनके बीच का डिस्टेंस है क्वेश्चन में दिया गया है, इनके बीच का डिस्टेंस है this is 20 centimetre. मान लो ये आर है 20 सेंटीमीटर। अब तुमसे ये पूछा गया कि भाई इनके बीच कोई एक ऐसा पॉइंट फाइंड आउट करे जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो। अब देखो जब मेरे पास दो चार्ज ऐसा हो जिसका साइन अपोजिट है, जैसे यहाँ पे Q1 और Q2 दोनों का साइन अपोजिट है, तो साइन जब अपोजिट रहता है ना तो दोनों चार्ज के बाहर में आपको पॉइंट्स मिलेगा where electric field intensity can be zero. दोनों चार्ज के बीच में आपको पॉइंट्स नहीं मिलेगा कि इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा। क्यों? क्योंकि बीच में कोई भी पॉइंट चुनिएगा ना तो चार्ज वन के इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन और चार्ज टू के इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन सेम आ जाएगा। सेम आने की वजह से उसका रिजल्टेंट आप जीरो नहीं कर पाइएगा। लेकिन दोनों चार्जेस के बाहर अगर आप बात करेंगे तो आपको पॉइंट्स पे इलेक्ट्रिक फील्ड अपोजिट डायरेक्शन में दिखेगा। तो अगर दोनों का मैग्नीट्यूड इक्वल होगा तो वहां पे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू जीरो आ जाएगा। वैसे केस में स्टूडेंट ये भी परेशान हो जाता है, ठीक है आप बोल दिए दोनों चार्ज के बाहर, लेकिन एक तरफ बड़ा चार्ज है एक तरफ छोटा चार्ज है, माइनस को भूल जाओ, तो एक तरफ टू है एक तरफ फोर है, तो किधर आता है आंसर? आंसर आता है छोटे वाले चार्ज की तरफ। तो चलिए हम लोग ए पार्ट बनाने के लिए इधर में कोई एक पॉइंट एज्यूम करते हैं P, जिसका Q1 से डिस्टेंस है x। इस P पॉइंट पे वन का इलेक्ट्रिक फील्ड, वन है पॉजिटिव, Q1 है पॉजिटिव, अगर इस P पॉइंट पे वन का इलेक्ट्रिक फील्ड बनाओगे तो वो लेफ्ट की तरफ आएगा। This is electric field due to first charge. और बिकॉज आपका Q2 है निगेटिव, तो अगर आप निगेटिव का इलेक्ट्रिक फील्ड बनाओगे तो वो राइट की तरफ आएगा। This is electric field due to second charge. At point P हम लोग A सॉल्व कर रहे हैं। At point P let net electric field is equals to zero. इसका मतलब ये है कि जो electric field first charge produce कर रहा है और जो electric field second charge produce कर रहा है वो इक्वल मैग्नीट्यूड का होगा, डायरेक्शन तो उल्टा है ही। तो फर्स्ट चार्ज का इलेक्ट्रिक फील्ड होगा one by four pi epsilon naught charge Q one और चार्ज Q1 से वहां तक का दूरी x का स्क्वायर, और सेकंड चार्ज का इलेक्ट्रिक फील्ड होगा one by four pi epsilon naught charge Q two और Q2 से वहां तक का दूरी which is r plus x का स्क्वायर। आर देखो Q2 से Q1 तक का दूरी r और फिर Q1 से फर्दर x, दोनों तरफ one by four pi epsilon naught cancel. Q1 में हम लोग लिखे हैं टू माइक्रोकुलम, नीचे x का स्क्वायर, और Q2 में हम लोग लिखेंगे माइनस फोर माइक्रोकुलम या फोर माइक्रोकुलम। देखिए भाई माइनस का काम ऑलरेडी आप ले चुके हैं, उसका डायरेक्शन बनाना था वो बन चुका है, तो फिर से माइनस ना ले, r प्लस एक्स का स्क्वायर, दोनों तरफ माइक्रोकुलम कैंसिल, टू से फोर कैंसिल, मतलब कट गया। One by x square is equals to आपको मिलेगा two by R plus x का स्क्वायर। यहीं से थोड़ा सोचो ना, लेफ्ट हैंड साइड में r plus x को ले जाओ, स्क्वायर आएगा और नीचे x का स्क्वायर आएगा, that will be equals to two. थोड़ा और नीचे आ गए तो यहां से हम लोग के पास वैल्यू हो गया r plus x by x is equals to root two. तो हमारे पास आ गया r plus x is equals to root two x, या फिर r is equals to root two x minus x, so it is root two minus one into x. तो आपको फाइनली x का वैल्यू लिखना था कि कहाँ रखेंगे, which is r by root two minus one. R का वैल्यू 20 सेंटीमीटर दिया हुआ है और रूट टू माइनस वन लगभग zero point four one four आ जाएगा। सॉल्व कर दो, जितना आएगा वही सेंटीमीटर तुम्हारा आंसर होगा। तो पहला कि इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो कहाँ आ सकता है, उसका लगभग आंसर आपके सामने आ गया। क्वेश्चन का दूसरा हिस्सा है कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कहाँ जीरो आ सकता है। क्वेश्चन का दूसरा चीज पूछा गया है कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कहाँ जीरो आ सकता है। याद रखिएगा कि जैसे हम इस पॉइंट को P1 कहते हैं तो आप P1 पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड को जीरो किए। अगर आप चाहते हैं कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जीरो हो जाए तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जीरो होगा बीच में ही कहीं। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल आपका जीरो हो सकता है बीच में ही कहीं, जहां Q1 चार्ज का पोटेंशियल, मान लेते हैं हम ये P ले रहे हैं जहां इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को जीरो करने जा रहे हैं, जहां Q1 चार्ज से दूरी, मान लो ये डिस्टेंस है Y, तो दूसरे से दूरी होगा R माइनस वाई। उस पॉइंट पे Q1 का पॉजिटिव पोटेंशियल और Q2 का निगेटिव पोटेंशियल दोनों बैलेंस हो जाएगा और नेट पोटेंशियल का वैल्यू जीरो हो जाएगा, ठीक है ना। Let any point P2 where potential net is zero. इसका मतलब ये है कि पॉजिटिव चार्ज का पोटेंशियल और निगेटिव चार्ज का पोटेंशियल उस पॉइंट पे सेम है, ठीक है। अब आप यहाँ पे डाटा को थोड़ा सोच समझ देखिए, ये Numerical खाली साइन के ऊपर सोचा समझा चीज है। One by four pi epsilon naught ले लिए। अब यहाँ पे चार्ज आप टू माइक्रोकुलम पुट करेंगे, ऐसे हम यहाँ प्लस दिखा दिए, थोड़ा हमसे गलती ही हो गया मान लेना। डिस्टेंस वाई का स्क्वायर, राइट हैंड साइड में आपको माइनस चार्ज दिखाने का जरूरत नहीं है, राइट हैंड साइड में आपको माइनस चार्ज दिखाने का जरूरत नहीं है, क्योंकि माइनस सोच के ही आप बोले थे कि हाँ बीच में कोई पॉइंट मिलेगा जहां नेट पोटेंशियल जीरो होगा। तो आप बस यहाँ फोर माइक्रोकुलम लिख ले, और नीचे आपके पास है आर माइनस वाई का square. One by four pi epsilon naught cancel, microcoulomb microcoulomb cancel, two से वो कटा, तो आ गया one by y square is equals to two by r minus y का स्क्वायर। लेफ्ट हैंड साइड में आ गया आर माइनस वाई और वाई इसका square, that will be equals to two. चलो यहाँ पे धीरे धीरे सॉल्व करते चलो, तो आपके पास आ गया r minus y by y is equals to root two. तो आपके पास आ गया r minus y is equals to root two y. अब ये वाई राइट हैंड साइड में चला गया तो ये वैल्यू हो गया root two y plus y. तो आपके पास हो गया r is equals to root two plus one and y. तो आपको फाइनली एक y मिला, आपको फाइनली एक y मिला जहां पे पोटेंशियल का वैल्यू है zero, root two plus one बीच में है ये, तो r का वैल्यू 20 सेंटीमीटर और यहाँ root two one point four one four plus one करेंगे तो टू पॉइंट फोर वन फोर होगा। आप आराम से डिवाइड कर लीजिए इस पॉइंट पे। तो आप थोड़ा इस Numerical को अच्छे से समझने का कोशिश कीजिए, ठीक है। सॉल्यूशन आ गया, आंसर मैच कर गया, मैच कर गया, नहीं मैच कर गया, उससे बाहर निकलिए और थोड़ा कंसेप्ट डेवलप कीजिए। देखिए, आपको दो चार्ज का एक सिस्टम दे दिया गया था, दोनों चार्ज में एक चार्ज पॉजिटिव था और एक चार्ज निगेटिव था, ठीक है, एक प्लस था एक माइनस था। बोला गया भाई एक ऐसा पॉइंट निकालो जहां इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जीरो हो। तो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी एक वेक्टर है, तो आपको वेक्टर की तरह सोचना था, आपको ये सोचना था कि कहां पॉजिटिव चार्ज का इलेक्ट्रिक फील्ड और नेगेटिव चार्ज का इलेक्ट्रिक फील्ड एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में आएगा और इक्वल मैग्नीट्यूड का आएगा, उसी पॉइंट पे net electric field intensity zero होगा। तो वैसा पॉइंट आपको दोनों चार्जेस के बाहर मिलने वाला था, बेसिकली जो छोटा चार्ज है उसके नजदीक। तो हम लोग P1 पॉइंट पकड़े, वहां पॉजिटिव चार्ज का इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन बनाए, नेगेटिव चार्ज के इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन बनाए, दोनों अपोजिट में भी आ रहा था, दोनों का मैग्नीट्यूड को इक्वल किए तो वहां से एक्स का वैल्यू निकाले। अब हम लोगों को पता करना था, बी पॉइंट में सॉल्व करना था कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कहाँ जीरो होगा। तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एक स्केलर क्वांटिटी है, उसमें डायरेक्शन का कोई मसला ही नहीं है। तो हम लोग बोले कि ठीक है भाई, बीच में कोई एक पॉइंट P2 पकड़ते हैं जहां इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जीरो है, पॉजिटिव चार्ज का पॉजिटिव पोटेंशियल और नेगेटिव चार्ज का नेगेटिव पोटेंशियल दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर लेगा। फिर हम लोग वहां पे दोनों पॉजिटिव चार्ज का पॉजिटिव पोटेंशियल और नेगेटिव चार्ज का नेगेटिव पोटेंशियल पुट करना स्टार्ट किए।
और जब इसका कैलकुलेशन किए तो वाई मिल गया। तो एक बार आप वेक्टर कॉन्सेप्ट से डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों लेके सॉल्व किए इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी में, और एक बार आप स्केलर कॉन्सेप्ट से केवल मैग्नीट्यूड लिए इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का और उसको लेके सॉल्व किए, आपका आंसर आए।